Satisfaction and Dissatisfaction Life में इन दोनों में balance कैसे किया जाए Many of us are dissatisfied असंतुष्ट है हम अपनी life से कुछ लोग अपनी job life से कुछ लोग married life से कुछ लोग student life से Dissatisfied है In fact, हो सकता है कि आप एक student हो और एक video देख रहे हो और आप dissatisfied हो अपनी career growth से अपनी exams के results से लेकिन ज़रा सोचिए कि Dissatisfaction कभी कुछ अच्छा लाता है Most of the time Dissatisfaction हमारा happiness, joy बरबाद कर देता है Although dissatisfaction से सीख के हम next time अच्छा perform कर सकते हैं लेकिन most of the time हम ऐसा नहीं कर पाते हैं Dissatisfied होने से एक छोटी सी problem भी हमारा mind उसको बड़ा बना देता है It appears very big चली इसे एक real life stories समझते हैं एक IIT का student था वो अपने teacher के पास गया है और he told कि sir मैं बहुत dissatisfied हूँ depressed हूँ और मुझे पढ़ाई में बिलकुल मन नहीं लग रहा है teacher वहाँ कहते हैं कि बिटा लोग का सपना होता है IIT में पढ़ने का और तुम IIT में पढ़के ऐसी बाते कर रहे है he tells sir मैं बहुत dissatisfied हूँ even suicide के thoughts मेरे mind में आ रहे है ऐसा इसलिए क्योंकि लोग मेरा मजाक उड़ाते है मैं civil engineering branch में हूँ लेकिन अपने class में last आता हूँ teacher वहाँ उसे एक बहुत अच्छी बात कहते है जिहाध्यान से सुनीगा teacher tells कि तुमारी rank कितनी थी बच्चा बोलता है कि 3000 rank in all our country teacher ask him कि 5,000,000 लोगों में से तुमारी 3000 rank थी तो बचे 497,000 people they should commit suicide before you as humans हम लोगों में tendency होती है उन चीज़ों को देखने की जो हमारे पास नहीं होती है उन चीज़ों पे ही mind focus करता है और उन चीज़ों पे नहीं करता जो actually हमारी strengths है जो हमारे पास है we all need to learn how to count blessings अपनी life में क्या-क्या हमें मिला है उनको गिनिये how much we have got actually हमें दोनों आर्ट सीखनी पड़ेंगी art of satisfaction and art of dissatisfaction अगर life में हम सिर्फ dissatisfied रहेंगे तो हमेशा upset रहेंगे कभी अपना best नहीं दे पाएंगे on the other hand अगर हम satisfied रहते हैं भाई मैं तो satisfied हूँ तो कभी हम नहीं चीज़े सीखनी सकते grow नहीं कर सकते life में develop नहीं कर सकते क्योंकि आप तो satisfied हैं इसलिए satisfaction और dissatisfaction की बीच में सामनजस से एक balance होना चाहिए सिर्फ satisfied रहने से हम कभी grow नहीं कर पाएंगे हमें dissatisfied रहना थी grow करने के लिए जब हमारे mind में ऐसे thoughts आते हैं dissatisfaction वाले तो हमें उन लोग को देखना चाहिए जिन लोग के पास उत्रा भी नहीं है जितना हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत अच्छा एक्जामपल हम सीख सकते हैं महात्मा गांदी से the father of our nation महात्मा गांदी की खुद के पास एक वस्तु था धोती और एक वस्तु वो satisfied थे उसमें हम लोग के पास कितनी सारी dresses होती हैं फिर भी हम dissatisfied रहते हैं लेकिन महात्मा गांदी was satisfied on the other hand he was dissatisfied for the country वो country के लिए best चाहते थे यह है satisfaction और dissatisfaction का balance hence rather than looking for what we don't have we should look and focus on what we have उन चीजों पर focus करने से जो हमारे पास नहीं है उससे अच्छा है कि उन चीजों पर focus करें जो actually हमारे पास अभी हैं और उन्हें हम कैसे grow कर सकते हैं life में दो philosophies हैं कुछ लोग सोचते हैं कि life तो एक ice cream की तरह है पिखलने से पहले enjoy कर लो और कुछ लोगे सोचते हैं कि life एक candle की तरह है पिखलने से पहले दूसरों की help करो दूसरों की life में joy लाओ हमारे हाथ में है it's our choice कि हम अपने life की कौन से philosophy बनाते हैं so finally it's our choice what we choose candle और ice cream satisfaction और dissatisfaction में एक balance लाना बहुत important art है जिसको हम सभी को सीखना चाहिए आप लोग को इस वीडियो से क्या सीखने को मिला क्या अच्छा लगा write in the comment box like करके उच्छा बढ़ाईए और अपने family एंद फ्रेंस में इस वीडियो को share कीजिए thank you very much next topic कौन सा आप देखना चाहेंगे write in the comment box we'll make video on that thank you